अब नवल जी मैंने का निए जितने हमारे प्रमक मंदर ते सबकी सूची दी गई थी कब तोड़ा किसने तोड़ा कैसे तोड़ा फिर भी हमने का चलो भाई चारा बना रहें भाई चारा बना रहने के कान तीन मांगे थे मत्रा कासी और अजुद्या ये तीन समझोते पर पर ले रहें ना अब किसी की दया पर नहीं बन रहा है राम मंदर बन रहा है तो प्रमानतों को पूछे कैसे कहां जन में पढ़ो ना रिगवेद आप पढ़िये रिगवेद में वैश्रम खंड उसमें मिल्यागा आपको कि सर्यू से प्रश्म की और इतना कदम चलिए वहा प्रमान के साथ में बन रहा है का trigger काओ दात्न अब होगा तरो त्रमान पर होगा हां कि इसार आप मान लेते का मान लेते को तीन नम आपको हम खोगा आप कानुन की बाद करते हो समिदान की बात करते हो तो फिर कानुन को मांगते हो तो साची पर चलने दो पर का है हमने भाई चारे पर तीन मांगे ते नहीं मिले तो अमन जी तीन हयार नहीं तीन लाग पर भी बिल्डोर चलाना पड़ेगा तो चलेगा साची के अधार पर चलेगा क्यों को लड़ाई कारून की या तो जाया मंदिय के साथ मिलेंगे जो होगा होगा एक जो तरक बार में दिया जाता है कि मस्जिद शिफ्ट नहीं हो सकती ठीक अब चूंकि वहाँ पर आसा रशीदी जी की हाजिक भाई की मुस्लिम पक्षकी वो घ्यानवापी मस्जिद है मतुरा में शाही ईदगाह मस्जिद है आपकी नजर में जो नंदी है वो मस्जिद मुकी कैसे है वहीं पर फिर महादेव है शिवलिंग है उसी तरह शाही ईदगाह में श्रीकिशन जन्मस्थान है ये दावा है, मुझे समझाइए क्या मस्जिद शिफ्ट नहीं की जा सकती क्योंकि जन्मस्थान तो शिफ्ट नहीं हो सकता मैं जब पैदा हुआ हूँ, वो थोड़ी ना बदल जाएगा क्या मस्जिद शिफ्ट नहीं की जा सकती बिल्कुल सही कहा आपने, और ये बात सुप्रीम कोर्ट में राम मंदर के केस में रेज हुई थी, और राजीव धवन साब ने इसमें आट मैने तक बहस की थी और कहा था इसको लार्जर बेंच को भेजा जाए और कहा ये जो फाइंडिंग है, एबसुलूटली करें तक है फाइंडिंग यही है कि मस्जद जो है, वो इसलाम में एसेंशन रिलिजिस प्रेश्ट प्रेश्ट